नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पूजा विकास और आप देख रहे हैं Filmi Masti. दोस्तों, इस हफ्ते सिनेमाघरों में दस्तक दे चुकी है bad boy. अब आप सोच रहे होंगे कि इस bad boy ने कितना धमाल मचाया है, तो मैं आपको बता दूं कि सिनेमाघरों में इस bad boy ने बहुत धमाल मचाया है। लोगों की सीटियां और तालियां इस फिल्म को बहुत ज़्यादा मिल रही है। बात कर लूँ इस फिल्म के कलाकारों की, तो इस फिल्म से दो एक्टर डेब्यू कर रहे हैं बॉलीवुड इंडस्ट्री में। एक है अमरीन तो एक है namashi chakraborty, जो मिथुन चक्रवर्ती के बेटे हैं और इस फिल्म से डेब्यू कर रहे हैं। अ, फिल्म के जो फिल्म मेकर है, जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर है, वो राजकुमार संतोषी साहब है, जिन्होंने कई अच्छी अच्छी और सुपरहिट फिल्में दी है। अंदाज अपना अपना की बात कर लूँ, अजब प्रेम की गजब कहानी की बात कर लूँ, तो उस तरह की फिल्म से मिलता जुलता ही कुछ कहानी इस फिल्म में भी आपको देखने को मिलेगा। कहानी बहुत ज़्यादा नहीं नई नहीं है, लेकिन फिर भी दर्शकों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है, क्योंकि फिल्म में कॉमेडी पंचेस बहुत ज़्यादा है। अ, फिल्म में कॉमे-, मशहूर कॉमेडियन जॉनी लीवर साहब है, जो बहुत ही, अ, अपने कॉमेडी अंदाज से लोगों को खूब गुदगुदा रहे हैं। वहीं फिल्म के दोनों एक्टर की बात कर लूँ तो दोनों एक्टर की लव स्टोरी लोगों को काफ़ी, काफ़ी पसंद आ रही है। फिल्म का जो म्यूजिक पार्ट है वो हिमेश रेशमिया जी का है, अ, जो काफ़ी पसंद किए जा रहे हैं। थिएटर में जब भी गाने बज रहे हैं, लोग सीटियाँ और तालियां बजा रहे हैं और खूब इंजॉय कर रहे हैं गानों को। कहानी की बात कर लूँ तो फिल्म की कहानी, अ, ज़्यादा भी नहीं, नई नहीं है, लेकिन एक बार आप देख सकते हैं क्योंकि इस फिल्म की कहानी लोगों को काफ़ी पसंद आ रही है। लव स्टोरी फिल्म है, कॉमेडी से भरपूर फिल्म है। अ, फिल्म के जो एक्टर है नमाशी और जो फिल्म की एक्ट्रेस है अमरीन, दोनों की लव स्टोरी को दिखाया गया है। अ, जहां एक तरफ अमरीन बहुत ही, अ, पढ़ाकू लड़की है, बहुत ही अपने माँ बाप की बात मानने वाली लड़की है, वहीं उसके अपोजिट है नमाशी का किरदार, जो एक बिल्कुल भी पढ़ाकू नहीं है, हमेशा फेल होते रहते हैं और, अ, उनकी उन्हें ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं लोग। लेकिन दोनों की लव स्टोरी शुरू होती है, दोनों कैसे मिलते हैं, दोनों की लव स्टोरी क्या अंजाम तक जाती है, दोनों के परिवार वाले इस लव स्टोरी को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते हैं, यही पूरी कहानी दर्शाने की कोशिश की गई है। अ, फिल्म को लोग पसंद कर रहे हैं, फिल्म के गानों को काफ़ी पसंद कर रहे हैं। अ, मैं चाहूँगी कि फिल्म को आप ज़रूर देखें और इन दोनों कलाकारों को अपना सपोर्ट दें और बॉलीवुड इंडस्ट्री में ताकि आगे भी काम करते रहे और लोगों का एंटरटेन, लोगों को एंटरटेन करते रहे। अ, मैं फिल्म को पाँच में से चार स्टार देना चाहूँगी और उम्मीद करती हूँ कि आप भी फिल्म को ज़रूर देखें।